Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने one of the most beautiful lecture biology का लेकर आ गया हूं दोस्तों, और जिसमें आज के दिन हम लोग ने 11th स्टैंडर्ड का जो बायोलॉजी का सेकंड चैप्टर है इसकी शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 2 Systematics of Living Organisms, यानी कि एक one of the beautiful chapter. हम इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं, जो हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं किस प्रकार सिस्टमैटिक तरीके से अरेंज होता है, ठीक है। सिस्टमैटिक का मतलब क्या होता है, टैक्सोनॉमी क्या होता है, टैक्सॉन क्या होता है, उसके अंदर वेरियस टाइप्स of classification, kingdom, phylum, sub phylum, division, ये सभी चीज इस चैप्टर के थ्रू पढ़ने वाले हैं। यानी कि आपने अभी तक जो भी सुना होगा या 10वीं तक आपने जो पढ़ाई किया है साइंस में सुना होगा कि टैक्सॉन होता है या फिर एक फाइलम वर्ड होता है, ये सब चीज एक्चुअल में क्या है ये आज आप इस वीडियो के थ्रू पढ़ोगे, यानी कि इस चैप्टर के अंदर हम धीरे धीरे पढ़ने वाले हैं। और आपको जानकारी के लिए बता दूं कि लेक्चर नंबर वन, माफ कीजिएगा, चैप्टर नंबर 1 जो है हमारा, जिसका नाम है दोस्तों लिविंग वर्ल्ड, वो हमने कंप्लीट कर दिया, यानी पहला चैप्टर बायोलॉजी का कंप्लीट है। आप जाके देख सकते हो हमारे वीडियो सेक्शन में, या फिर प्लेलिस्ट हमने क्रिएट किया हुआ है वहां पे भी आप जाके पढ़ाई कर सकते हो। लेक्चर नंबर 2, चैप्टर नंबर 2 का लेक्चर नंबर 1 यहाँ पे आ चुका है और आप लोग को इसको बहुत अच्छी तरीके से देखना है और अपना कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करना है। तो आज छोटा सा लेक्चर होगा क्योंकि पहला जो लेक्चर होता है वो इंट्रोडक्शन लेक्चर होता है, जिसमें हम चैप्टर के बारे में और कुछ बेसिक चीजें जो होती है इस चैप्टर के रिलेटेड वो हम पढ़ाने वाले हैं। फिर लेक्चर नंबर 2 से फुल लेक्चर चालू हो जाएगा, तो आप लोग को बस वीडियो को एंड तक देखते रहना और वीडियो को प्यार और शेयर करते रहना है, ठीक है, प्यार दिखाना है और शेयर करते रहना है। चलो शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लेक्चर नंबर 1 आज हमारा है, तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे सिस्टमैटिक। तो सिस्टमैटिक होता क्या है? सिस्टमैटिक की अगर मैं बात करूं दोस्तों, यहां पे आप एक चीज फोकस पर कर पा रहे हो, सिस्टमैटिक का बेसिक मीनिंग क्या होता है कि it is a type of system. Systematic मतलब क्या होता है, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसमें kinds and diversity of organisms को स्टडी करते हैं। यानी क्या इन शॉर्ट, इन शॉर्ट में क्या बोल सकता हूं, it is a study of kinds and diversity of organisms and their evolutionary relationship. मतलब इन शॉर्ट इसका मीनिंग क्या हुआ कि जितने भी टाइप्स के ऑर्गेनिज्म होते हैं, जितने भी काइंड्स के, जितने भी प्रकार के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, कौन से ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की मैं बात कर रहा हूं दोस्तों। तो जितने भी टाइप के लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहेंगे, जितने भी टाइप के अलग-अलग प्रकार के ऑर्गेनिजम्स रहेंगे, ये सभी का किस प्रकार इवोल्यूशन हुआ, ठीक है, इनके पास क्या-क्या डाइवर्सिटी है, मतलब कितने कितने प्रकार के हैं, ये सभी चीज का जो स्टडी होता है, इवोल्यूशन कैसे हुआ। जैसे एक टाइम के पहले हम लोग आज देखोगे तो लगभग 8 मिलियन साल पहले हम लोग बंदर हुआ करते थे, ठीक है, लेकिन यार सोचो 8 से 10 मिलियन साल लग गए और धीरे-धीरे वो बंदर विकसित होता गया, यानी इवॉल्व होता गया, उसके अंदर इवोल्यूशन होता गया। पता है ना आपको, आपने 10th स्टैंडर्ड में साइंस स्ट्रीम में सेकंड चैप्टर आई गेस था, उसमें पढ़ा होगा इवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन बींग्स, उसमें कैसे रामापिथेसस, ऑस्ट्रेलोपिथेसस, पता Neanderthal man, Homo sapien, Homo sapien sapien, तब जाके ये कंप्लीट एक इंसान बनाए और उसका दिमाग इतना विकसित हो पाया। करेक्ट है, ये चीज आपको भी पता होगा कि हम कितने साल हमने अपना इवोल्यूशन किया है, कितने साल लग गए एक बंदर को इंसान बनने में, और आज के डेट में इंसान का जो क्रिटिकल थिंकिंग है दोस्तों वो कौन से नेक्स्ट लेवल का है। और सोचो आगे आगे ऐसे ही हम लोग का इवोल्यूशन होता गया तो इंसान कितना एक सुपर ह्यूमन जैसा बन सकता है और कितना काबिलियत रख सकता है कि वो पूरे ब्रह्मांड को जीत सकता है। आज देखो हम इतने यहाँ पे स्मार्ट हो गए और इतना दिमाग हम लगा लेते हैं कि हम दूसरे लाइक प्लैनेट्स पे भी जा सकते हैं, दूसरे प्लैनेट्स पे लाइफ की खोज कर सकते हैं। तो सोचो अगर ऐसा पॉसिबल हुआ कि फ्यूचर में जाके हम किसी और प्लैनेट पे रहने भी लग गए, ये भी पॉसिबल होता हुआ नजर आ रहा है। हम कोशिश करते हैं ना आज के डेट में, लाइक जो डिस्कवरीज हो रही है कि हमेशा ये चीज बोला जा रहा है कि यार जितने भी हो जाए हम क्या करेंगे, अगर अर्थ के ऊपर संकट आ जाएगा, ऑक्सीजन का क्राइसिस हो जाएगा, वाटर का क्राइसिस हो जाएगा, तो हो सकता है कि जितने भी ह्यूमन्स है सबको स्पेसशिप में डाल के हम दूसरे प्लैनेट्स पे जा सकेंगे और वहां पे अपना नया घर बसा सकेंगे। तो ऐसा होता हुआ नजर आ रहा है, पॉसिबल हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? ये सब क्यों पॉसिबल हुआ? Because of the evolution of human beings. हम हमारा दिमाग इतना विकसित होते गया, तो वो सभी चीज स्टडी करना है। इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, सिस्टमैटिक्स बोलते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा, what do you mean by systematics and ये चैप्टर किस बारे में है। सेकंड इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है दोस्तों टैक्सोनॉमी। अभी आप देख पा रहे हो टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी का बेसिक मीनिंग क्या होता है? It is nothing but a type of classification. Taxonomy का बेसिक मीनिंग क्या हो गया कि ये क्या है, एक तरीके का क्लासिफिकेशन है। अब क्लासिफिकेशन जैसे कि हम एक क्लासरूम में जब बैठते हैं, ठीक है ना, हम एक क्लासरूम में बैठते हैं तो हम क्लासीफाई क्या करते हैं, ठीक है, क्या करते हैं कि यार जो बच्चे 70 प्लस लाए हैं वो एक बाजू में बैठो, जो बच्चा 80% लाया वो बाजू बैठो, जो बच्चा जस्ट पास हुआ है वो बाजू में बैठो। तो इस प्रकार से हम क्लासीफाई करते हैं। According to girls and boys भी क्लासीफाई करते हैं, अकॉर्डिंग टू एज ग्रुप भी हम क्लासीफाई करते हैं, करेक्ट है। तो उसी प्रकार अगर हम लोग किसी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स का एक प्रॉपर तरीके से क्लासिफिकेशन कर रहे हैं with the some different different aspect, different different characteristics की हेल्प से अगर हम उसको क्लासीफाई कर रहे हैं, ठीक है ना, सेपरेट कर रहे हैं, तो उस चीज को मैं क्या बोलूंगा, टैक्सोनॉमी बोलूंगा। अब बेसिकली क्लासिफिकेशन जो होता है वो तीन टाइप का होता है, किसके अंदर, लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर तीन टाइप का क्लासिफिकेशन होता है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं जो कि है दोस्तों आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन, दूसरा है नेचुरल तरीके का क्लासिफिकेशन, तीसरा है फाइलोजेनिक क्लासिफिकेशन, ठीक है, फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन। अब ये तीनों को मैं थोड़ा सा डीप में जाके एक्सप्लेन करता हूं, आपको ये ध्यान से देखना है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आर्टिफिशियल। तो आर्टिफिशियल यहां पे क्लासिफिकेशन की बात करेंगे, मतलब इन शॉर्ट आर्टिफिशियल का मतलब होता है ये एक ऐसा क्लासिफिकेशन है जो किसके ऊपर बेस है, बेस्ड ऑन हैबिट, यानी कि जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म रहेगा उसका हैबिट क्या है। जैसे कि आप एक चीज समझते होंगे कि दुनिया में जितने भी प्रकार के जानवर है, जितने भी प्रकार के प्लांट्स है, सबका एक अपना अपना हैबिट होता है। ह्यूमन बींग्स की बात ही नहीं कर रहा हूं मैं, जानवर की बात कर रहा हूं और प्लांट्स की बात कर रहा हूं। आप देखो कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो पानी में रहना पसंद करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जमीन में रहना पसंद करते हैं, किनको ठंडी जगह बहुत अच्छी लगती है, किनको गर्म जगह अच्छी लगती है, किनको लाइक जो दलदल वाले इलाके होते हैं वहां पे रहना पसंद है। इवन प्लांट्स भी आप देखोगे तो बहुत सारे ऐसे जगह जो डेजर्ट में उगते हैं, कहीं कुछ प्लांट पानी में उगते हैं, कहीं कुछ प्लांट एकदम ऐसे जगह पे उगते हैं जहां पे पूरा का पूरा अर्बन एरिया है वहां पे उगते हैं। तो मतलब देखो अलग अलग टाइप के उनके क्या होते हैं, हैबिट्स होते हैं, ठीक है। तो बेस्ड ऑन हैबिट्स, हैबिट्स की अगर मैं बात करूं, उसके बाद उसका कलर कैसा है उसके अकॉर्डिंगली बात करूं, कलर के अलावा अगर मैं बात करूं दोस्तों उसका हैबिट, कलर एंड उसका रहन सहन कैसा है, जिसको हम लोग बोलते हैं हैबिटेट, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हैबिटेट, मतलब वो किस प्रकार रहता है। हैबिट तो अलग बात है, लेकिन होता है हैबिटेट, कहां रहता है। ये सभी चीज को अगर हम कंसीडर करें तो वो जो टाइप का क्लासिफिकेशन होगा वो होगा आर्टिफिशियल टाइप का क्लासिफिकेशन। क्या बोलेंगे दोस्तों, उसको हम लोग बोलेंगे आर्टिफिशियल टाइप का क्लासिफिकेशन, ठीक है। एग्जांपल्स नॉर्मली डिस्कस करेंगे, जैसे कि आपने देखा होगा एट्थ स्टैंडर्ड में आपने पढ़ा था कि लीनियस एक साइंटिस्ट थे हमारे, मतलब बायोलॉजिस्ट थे। लीनियस का जो क्लासिफिकेशन था, लीनियस क्लासिफिकेशन आपने एट्थ स्टैंडर्ड के साइंस में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो हमारे वीडियोस पड़े हुए हमारे चैनल के ऊपर, एट्थ स्टैंडर्ड का आप जाओ, शायद पहला ही चैप्टर है, ठीक है। तो जो कार्ल लीनियस जो बायोलॉजिस्ट थे, जो साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या बनाया था, एक सिस्टम बनाया था क्लासिफिकेशन का, kingdom Monera, kingdom plants, kingdom Animalia. तो वो जो बेसिक टाइप का क्लासिफिकेशन है उसको हम लोग बोलेंगे आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन। ये क्या है हमारे लिए एग्जाम्पल है, ये क्या है हमारे लिए एग्जाम्पल है, ये आप याद रख सकते हो। Example in Linnaeus system of classification, Linnaeus system of classification, this is the example of artificial type of classification in the taxonomy, in the taxonomy. Next यहां पे बात करेंगे नेचुरल। अब आप बोलोगे नेचुरल क्लासिफिकेशन क्या होगा, जो नेचर से मिल रहा है हम लोग को, तो मतलब इन शॉर्ट नेचुरल क्लासिफिकेशन को मैं क्या बोलूंगा कि जो बेस्ड होता है, बेस्ड ऑन नेचुरल एस्पेक्ट, ठीक है, बेस्ड ऑन नेचुरल एस्पेक्ट, यानी कि जो नेचर से जो भी प्राप्त हो रहा है उसके अकॉर्डिंग जो क्लासिफिकेशन हो रहा है वो रहेगा नेचुरल एस्पेक्ट, करेक्ट है, बहुत सिंपल है। इसका एग्जांपल अगर मैं बात करूं, जैसे कि एक बेंथम एंड हुकर्स जो सिस्टम था क्लासिफिकेशन का, ठीक है ना, एक बायोलॉजिस्ट थे जिनका नाम था बेंथम्स एंड हुकर्स, ठीक है, ये इनका भी क्या था, एक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन था, सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, ये एग्जाम्पल याद रखना, सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, ठीक है, याद रहेगा। यानी कि आर्टिफिशियल का तो अलग था, लेकिन नेचुरल आर्टिफिशियल का क्या था, Carl Linnaeus system of classification था, लेकिन नेचुरल का क्या है, Bentham's and Hooker's system of classification. This is the example for natural classification based on taxonomy, ठीक है। अब तीसरा जो है फाइलोजेनेटिक। फाइलोजेनेटिक की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो फाइलोजेनेटिक ये है, ये कॉमन इवोल्यूशन फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है। किसके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों, कॉमन इवोल्यूशन, ठीक है ना, इवोल्यूशन, स्पेलिंग चेक कर लेना, ठीक है, देखो ध्यान से, कॉमन कॉमन इवोल्यूशन एस्पेक्ट, या फिर मैं बोल सकता हूं डिसेंट, ठीक है। तो इवोल्यूशन कैसे हुआ, ठीक है ना, फाइलोजेनेटिक, जेनेटिक वर्ड में आप देखोगे जीन्स छुपा हुआ है, तो जेनेटिक कैसे आपका क्या हो गया, इवॉल्व हो गया, जीन्स चेंज होते गए, इवॉल्व होते गए, एंड इस प्रकार से जो क्लासिफिकेशन हो रहा है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, फाइलोजेनेटिक, ठीक है ना। कॉमन जो हो रहा है यहाँ पे फाइलोजेनेटिक जो बेस होता है वो किसके ऊपर होता है, कॉमन टाइप के इवोल्यूशन के ऊपर होता है, ठीक है ना। अब जैसे कि इसका मैं अगर मैं आपको थोड़ा सा और डिटेल में जाने की कोशिश करूं तो जो हमारे कॉमन एंसेस्टर्स है इससे आपको पता चलेगा। एंसेस्टर्स का मतलब क्या होता है ये आप जानते होंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको बताऊंगा। एंसेस्टर्स, आपने वर्ड सुना होगा एंसेस्टर। एंसेस्टर का मतलब क्या होता है, जैसे मैं हूं एक इंसान, आप भी एक इंसान हो, लेकिन एक कोई बंदर है वो भी कहीं ना कहीं अगर मैं बात करूं, ये हम तीनों लोग, मतलब मैं एक इंसान, आप एक इंसान और एक बंदर, ये तीनों के जो पूर्वज है वो कौन है, बंदर, लेम्यूर्स जो सबसे पहले आए थे, सबसे पहला जो ह्यूमन बींग्स को जो शेप दिया, मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो ना, ह्यूमन बीइंग किससे आविष्कार होके इधर आया, किससे इवॉल्व होके यहां तक पहुंचा है, तो वो लेम्यूर्स थे, बंदर जैसे दिखने वाले लेम्यूर्स थे, जिसको हम लोग क्या बोल, लंगूर बोलूंगा, क्या बोलूंगा, जो भी है, लेम्यूर्स बोलते हैं इंग्लिश में उसको। तो जो लेम्यूर्स थे, ठीक है, वो सब हमारे क्या है, पूर्वज है, मेरे भी पूर्वज है, आपके भी पूर्वज है। तो आप बोलोगे कि सर हमारे पूर्वज तो हमारे पापा, पिताजी, पिताजी के पिताजी, पिताजी के पिताजी, लेकिन ऐसे करते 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 आप करोड़ों साल पहले चले जाओ, आठ दस मिलियन साल पहले चले जाओ, तो वो जो पूर्वज रहेंगे वो कौन था, बंदर था।
ठीक है, यानी हमारे भी पूर्वज बंदर, बंदर के भी पूर्वज बंदर ही रहेंगे, ठीक है। तो यानी कि हमारे क्या है, कॉमन एंसेस्टर्स है, एंसेस्टर्स मतलब पूर्वज, तो कॉमन एंसेस्टर्स जो है ये इस बात का सबूत है कि ये किसका टाइप का क्लासिफिकेशन है, फाइलोजेनेटिक। जेनेटिक चेंज होते आया ना, जीन्स इवॉल्व होते गए, चेंज होते गए और यहां तक हमें लेके आए हैं, that is common ancestor. Example जो है इसका है दोस्तों इंगलर एंड प्रोंटिस क्लासिफिकेशन, ठीक है, एग्जांपल याद रखना, इंगलर, इंगलर क्लासिफिकेशन यहां पे मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, ये चीज आपको बस ध्यान में रखना और इसको याद रख सकते हो, इंगलर्स क्लासिफिकेशन याद रहेगा ये चीज। ये हो गया हमारा पहला टॉपिक जो था हमारा क्लासिफिकेशन क्या होता है, यानी टैक्सोनॉमी क्या होता है, ये सभी चीज हमने एक्सप्लेन कर दिया। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। लेकिन इतना ही नहीं, अभी तो कंसेप्ट की शुरुआत हुई है ना, ये तो पहला चैप्टर है हमारा, माफ कीजिएगा मतलब दूसरा चैप्टर का पहला लेक्चर है हमारा, अभी तो कॉन्सेप्ट की शुरुआत हुई है। अब देखो आगे आगे और क्या मिलेगा। तो देखो ये तो आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन एक और बहुत ही सुंदर टॉपिक है जिसको हम लोग बोलते हैं थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ। हमारा जो जिंदगी है ना, इसके तीन डोमेन होते हैं, ठीक है। अब तीन डोमेन क्या क्या होते हैं इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना, मैं किस बारे में बात कर रहा हूं। ये जो तीन डोमेन है, पहले का नाम है आर्किया, पहला जो डोमेन ऑफ लाइफ है वो है आर्किया, दूसरा है बैक्टीरिया और तीसरा है दोस्तों यूकैरिया। ये तीन ही डोमेन होते हैं पूरी लाइफ में, पूरी लिविंग ऑर्गेनिज्म में सिर्फ तीन टाइप के डोमेन होते हैं। अब ये एक्चुअल में क्या क्या होता है इसको थोड़ा सा हम बारीकी से एक्सप्लेन करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करूंगा आर्के, आर्किया क्या। तो आर्किया क्या होता है, it is nothing but the prokaryotic cells, यानी ऐसे सेल्स, प्रोकैरियोटिक का मतलब क्या होता है, ऐसे सेल्स जिसके न्यूक्लियस वेल डेवलप नहीं है, ठीक है, न्यूक्लियस वेल डेवलप नहीं है तो मैं क्या बोलूंगा कि वो जो सेल है वो क्या है, प्रोकैरियोटिक सेल होता है। तो मतलब इसके अंदर जो भी ऑर्गेनिज्म है आर्किया के अंदर वो क्या रहेगा, किससे बना रहेगा, प्रोकैरियोटिक सेल से बना रहेगा, ठीक है, ये आपको समझ में आ रहा है। तो प्रोकैरियोटिक सेल्स, उसके बाद मैं बोलूंगा ये जो प्रोकैरियोटिक सेल्स वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं ये सर्वाइव कर सकते हैं, इट कैन सर्वाइव, किसके अंदर सर्वाइव कर सकते हैं, ध्यान से देखना, it can survive in extreme condition temperature, मतलब सब कंडीशन में सर्वाइव इन एक्सट्रीम कंडीशन, जो भी एक्सट्रीम कंडीशन रहे या फिर मैं बोल सकता हूं एक्सट्रीम टेम्परेचर रहे, ये सभी चीज में वो क्या कर सकता है दोस्तों, वो जो प्रोकैरियोटिक सेल होगा यानी कि वो जो आर्किया होगा वो सर्वाइव कर सकता है। यानी इन शॉर्ट एक्सट्रीम कंडीशन मतलब जो उसके लिए सूटेबल नहीं भी है, जैसे हमारे लिए एक्सट्रीम कंडीशन क्या है कि हमें जीरो डिग्री सेल्सियस पे जाके छोड़ दो, मतलब बर्फ वाले इलाके में छोड़ दो, हम जिंदा बचेंगे क्या, बहुत कम चांस रहेगा, तो वो हमारे लिए एक्सट्रीम कंडीशन है। वैसे उसी प्रकार बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जिनके पास कंडीशंस उनके सूटेबल नहीं होता, उनके अकॉर्डिंगली नहीं होता, तो वो क्या है उनके लिए एक्सट्रीम कंडीशन है। वो एक्सट्रीम कंडीशन में भी ये क्या कर सकते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू दिस, ये टेम्परेचर में भी सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है ना। अब यहां पे एक और चीज है, सेकंड चीज जिसका नाम है दोस्तों बैक्टीरिया। अब ये बैक्टीरिया का क्या बताऊं मैं, ठीक है, तो बैक्टीरिया की अगर हम बात करें यहां पे, तो बैक्टीरिया जो होता है, ये जो होते हैं ना, ये आर्किया से थोड़े डिफरेंट होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट देन आर्किया, यानी जो आर्किया है इससे क्या होते हैं ये लोग डिफरेंट होते हैं। एंड डिफरेंट कितने होते हैं, कैसे होते हैं, यहाँ पे डिफरेंस की अगर मैं बात करूं, डिफरेंस होते हैं उसके स्ट्रक्चर के हिसाब से, यानी कि जो स्ट्रक्चर ऑफ सेल होता है ना, difference in structure of cell, यानी कि जो प्रोकैरियोटिक सेल था, जो प्रोकैरियोटिक सेल था उससे काफी अलग स्ट्रक्चर रहेगा, डिफरेंट रहेगा। स्ट्रक्चर ऑफ सेल क्या रहेगा दोस्तों, यहाँ पे मैं बोल सकता हूं डिफरेंट रहेगा। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, किसका, आर्किया का और बैक्टीरिया का। That is structure of the cell is very much different from the archaea. किसका बात कर रहा हूं, बैक्टीरिया की मैं बात कर रहा हूं। क्लियर है, समझ में आ गया, ये चीज हो गया बैक्टीरिया का। अब हम यहाँ पे बात करेंगे यूकैरियो का मतलब क्या होता है, इसमें क्या रहेगा, यूकैरियोटिक सेल रहेगा। यूकैरिया का मतलब यूकैरियोटिक सेल। एंड जैसा कि आप जानते हो यूकैरियोटिक जो सेल्स होते हैं इसके जो न्यूक्लियस होता है दोस्तों वो क्या होता है दोस्तों, वेल डेवलप होता है। न्यूक्लियस वेल डेवलप्ड, हम लोग क्या बोल सकते हैं कि इसका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बहुत अच्छा होगा, न्यूक्लियस वेल डेवलप्ड है यहाँ पे, इसीलिए इसको हम लोग बोलेंगे यूकैरियोट। और यूकैरियोटिक जो सेल्स होते हैं नॉर्मली यूकैरियोटिक सेल्स ही बड़े हायर एनिमल्स को बनाते हैं, जैसे कि जितने भी बड़े बड़े प्लांट्स देख लो, इवन ह्यूमन बींग्स एनिमल्स देख लो, बड़े बड़े जो हायर एनिमल्स जिसको हम लोग कहते हैं, ये सभी क्या होते हैं, यूकैरियोटिक सेल से बने होते हैं। हम लोग प्रोकैरियोट्स नहीं है, हम लोग यूकैरियोट्स हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान में होगा। और हमने ये चीज बचपन में यानी सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं में पढ़ा हुआ है ये सब चीज, और उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये सब चीज याद आ रहा होगा। आप तो इलेवंथ में आ गए यार, बायोलॉजी में थोड़ा इंटरेस्ट दिखाओ, बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, अगर ध्यान से पढ़ोगे तो हो सकता है बायोलॉजी ही आपको टॉप करवाएगा, क्योंकि बायोलॉजी में अगर आपका इंटरेस्ट है और थोड़ा सा भी पढ़ाई करते हो तो बायोलॉजी में आप फुल मार्क्स भी स्कोर कर सकते हो। ये ताकत है बायोलॉजी की, और खासकर मैथ्स जैसे सब्जेक्ट, मैथ्स में भी हम पढ़ा रहे हैं तो मैथ्स का भी ध्यान से देखना, हमारे वीडियोस कंटिन्यूस मिल रहे होंगे आप लोग को, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे। अब एक और चीज मैं बताऊं कि ये जो थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ की अगर हम बात कर रहे थे कि ये जो थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ है ना, इसको किस किसने प्रपोज किया था, तो एक, एक बायोलॉजिस्ट थे जिनका नाम था कार्ल वीजे, ठीक है ना, क्या नाम था उनका, कार्ल वीजे। कार्ल वीजे एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने 1990 में 1990 में एक स्टडी के दौरान, जब वो पढ़ाई कर रहे थे, एक स्टडी कर रहे थे, रिसर्च कर रहे थे, तो उस 1990 में एक स्टडी के दौरान उन्होंने इस चीज को प्रपोज किया था। प्रपोज करना मतलब क्या होता है, उन्होंने बताया था, propose the three domains of life, बताया था कि लाइफ के कितने डोमेन होते हैं, थ्री डोमेन्स होते हैं, थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ, इसके बारे में उन्होंने बताया था। क्लियर है? तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। और आपको बता दूं कि ये जो डोमेन है, ये डोमेन जो है ना, ये बड़ा होता है, डोमेन इज लार्जर देन किससे दोस्तों, किंगडम से। हम लोग हमेशा किंगडम बोलते हैं ना दोस्तों, पर आपको पता होगा किंगडम क्या होता है। कोई भी किंगडम एक एनिमल्स का हो सकता है तो एनिमल किंगडम, किंगडम एनिमल जिसको बोलते हैं। कोई भी किंगडम एक प्लांट्स का हो सकता है तो उसको हम लोग बोलेंगे किंगडम प्लांटे। कोई एक फंगस का हो सकता है तो किंगडम फंगाई बोलते हैं, किंगडम प्रोटिस्टा होता है, किंगडम मोनेरा होता है, ये सब चीज आप जानते हो। लेकिन आपको मैं बता दूं कि ये जो डोमेन हमने पढ़ा है इसके अंदर तीन जो टाइप के डोमेन्स है, ये डोमेन्स एक्चुअल में किससे बड़े होते हैं, किंगडम से बड़े होते हैं, यानी कि it is larger profile than the kingdom. ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ये फिल्म ब्लैंक्स वगैरह में पूछता है, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना है कि domain is larger than kingdom, ये आपको दिमाग में रखना, एक पॉइंट आपका याद हो जाना चाहिए, ठीक है, समझ में आ गया। अब चलते हैं हमारे अगले टॉपिक के ऊपर, एक आखिरी टॉपिक पढ़ लेते हैं, चलो एक और टॉपिक पढ़ लेता हूं, लास्ट टॉपिक है जो कि हमारा क्या है, कीमोटैक्सोनॉमी। अब ये कीमोटैक्सोनॉमी है क्या, इसको समझो। अब नाम से अगर आप देखोगे कि ये जो कीमोटैक्सोनॉमी है ये एक बहुत ही प्यारा सुंदर सा मेथड है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के लिए, यानी कि if we want to classify a particular living organism based on biology, based on the biological characters. Biological characters मतलब उसके शरीर में बनावट कैसा है, क्या उसके अंदर नेचुरली प्रेजेंट है, बायोलॉजिकल क्या प्रेजेंट है, उसके अकॉर्डिंगली अगर मैं क्लासीफाई कर रहा हूं तो उस टाइप के क्लासिफिकेशन को हम लोग क्या बोलेंगे, कीमोटैक्सोनॉमी बोलेंगे। क्योंकि टैक्सोनॉमी का तो मतलब क्लासिफिकेशन ही होता है, तो chemo is nothing but relate to chemical and chemical is nothing but relate to biology. हमारे बॉडी में भी केमिकल्स है, पूरा शरीर केमिकल से ही बना हुआ है, करेक्ट है, सही बात है। आप बोलोगे ना सर पूरा बायोलॉजी है, लेकिन बायोलॉजी नहीं, पूरा केमिकल है। दुनिया में हर चीज केमिकल का बना हुआ है। केमिस्ट्री इज द सबसे oldest form of science, you can say that, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। अब एक और चीज, it is a method of biological classification and ये किसके ऊपर बेस करता है, it is based on the similarities and differences. किसके सिमिलैरिटी एंड डिफरेंसेस? जो भी बायोलॉजिकल कैरेक्टर्स होते हैं, जो भी बायोलॉजिकल कैरेक्टर्स होते हैं उसके सिमिलैरिटीज के ऊपर और उसके डिफरेंसेस के ऊपर बेस करता है जो भी कंपाउंड प्रेजेंट है। मतलब फॉर एग्जांपल जितने भी ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है, अब ये ऑर्गेनिजम्स के अंदर क्या क्या कंपाउंड, कंपाउंड मतलब क्या हो सकता है, केमिकल कंपाउंड हो सकता है, तो क्या क्या कंपाउंड उसके अंदर प्रेजेंट है उस ऑर्गेनिज्म में, तो उसका सिमिलैरिटी क्या है, क्या सेम है, क्या डिफरेंस है, क्या अलग अलग चीज है, वो सभी के ऊपर बेस करता है हमारा ये कीमोटैक्सोनॉमी। एंड साथ ही पे ये जो classification it is based on the chemical constitution of organism. जैसे मैंने बोला कि हमारे शरीर में या फिर कोई भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के शरीर में क्या क्या केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स प्रेजेंट है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आपको बताऊं कि हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं, ऑक्सीजन क्या है, केमिकल है। हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं, ये भी क्या है, केमिकल कंपाउंड है। हम पानी पीते हैं एच टू ओ, ये भी क्या है, एक तरीके से केमिकल कंपाउंड है, ठीक है ना। हम नमक खाते हैं एन ए सी एल, ये भी क्या है, केमिकल कंपाउंड है। हमारे शरीर के अंदर पोटेशियम, क्लोरीन, इवन यार मतलब मैं क्या क्या बताऊं आपको, सोडियम, पोटेशियम ना, आप थक जाओगे गिनते गिनते, इतने सारे टाइप के एलिमेंट्स यानी केमिकल कंपाउंड प्रेजेंट है हमारे शरीर के अंदर, यानी कि पूरा का पूरा शरीर का बनावट ही केमिकल है। तो इन शॉर्ट कीमोटैक्सोनॉमी किसके ऊपर बेस है, हमारे केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन जो ऑर्गेनिज्म में बेस है, ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट है केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स। एग्जांपल के तौर पे बात करेंगे आर्किया। आर्किया क्या है, archaea cell wall is without peptidoglycan, ठीक है। तो ये जो पेप्टिडो पेप्टिडोग्लाइकन जो है, peptidoglycan it is a chemical compound. जैसे हमारे बॉडी के अंदर क्या होता है, बहुत सारे पेप्टाइड्स प्रेजेंट है, that is nothing but the proteinaceous material. क्या बोलते हैं उसको, प्रोटीन का बना हुआ मटेरियल है, प्रोटीन भी केमिकल से ही बनता है। ये सब चीज आप आगे आगे बढ़ोगे, अभी तो आपके लिए शुरुआत है ग्यारहवीं की, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे तो ये सबका मीनिंग समझ में आ जाएगा, कोई घबराने की बात नहीं है। कुछ नए वर्ड अगर आपको दिख रहे हैं, जैसे ये पेप्टिडोग्लाइकन दिख रहे हैं, डरने की बात नहीं है, आगे आगे पढ़ेंगे। आपके राहुल सर है यहाँ पे, आपको बायोलॉजी इस प्रकार पढ़ाएंगे कि आपको मजा आ जाएगा, बिल्कुल चिंता नहीं करना आप लोग, ठीक है। तो पेप्टिडोग्लाइकन समझ लो कि जैसे मैंने बोला कि आर्किया का जो सेल वॉल होता है ना, बाहर का सेल का जो बाहर का जो सेल वॉल होता है उसके अंदर पेप्टिडोग्लाइकन प्रेजेंट नहीं होता, ये आपको ध्यान में रखना, ठीक है। और जो प्रोकैरिया जो हमने पढ़ा, प्रोकैरियोटिक सेल वाला प्रोकैरिया जो पढ़ा, इट हैव द पेप्टिडोग्लाइकन, क्या है इसके अंदर प्रेजेंट है। तो ये आपको याद रखना कि आर्किया में प्रेजेंट नहीं होता है, प्रोकैरिया में प्रेजेंट होता है। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हो। एग्जांपल के तौर पे अगर ये टॉपिक एग्जाम में पूछेगा तो इसका भी आप बता सकते हो कि हाँ ऐसा ऐसा है, आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो कि यार जो हमारा आर्किया था उसके अंदर नहीं है पेप्टिडोग्लाइकन और इसमें प्रोकैरियो में है, ठीक है, क्लियर है। तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो चलो और भी ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स हैं हमारे वैसे, लेकिन हम क्या करेंगे आज का लेक्चर यहीं पे स्टॉप करते हैं, क्योंकि यार पहला लेक्चर था, जैसे मैंने बोला कि पहला लेक्चर में थोड़ा शॉर्ट बनाता हूं ताकि आपको कंसेप्ट मिले और ये चैप्टर को आप थोड़ा समझ पाओ, वक्त मिल सके आपको। लेकिन इसके बाद का जो लेक्चर नंबर टू आएगा उसमें और थोड़ा सा थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट और मेन टॉपिक की शुरुआत यानी क्लासिफिकेशन की शुरुआत करेंगे। लेकिन आप लोग को एक काम करना है, हमारे साथ बने रहना है और हमें सपोर्ट करना है, क्योंकि यार आप लोग के सपोर्ट के कारण ही हम यहाँ तक आए हैं और आप लोग अगर चाहोगे तो डेफिनेटली उस ऊंचाई पर भी हम पहुंच सकते हैं और आपको जितना हो सके कंसेप्चुअल नॉलेज, हमारे पास जितनी भी एनर्जी है हम दे सकेंगे। आप जानते हो यार रोज के पांच पांच छह छह वीडियोस हम अपलोड कर रहे हैं अलग अलग स्टैंडर्ड्स के लिए, तो बहुत मेहनत लग रही है दोस्तों, लेकिन वो मेहनत का एक ना एक दिन आप फल दोगे जिस दिन आप हमारे चैनल के ऊपर वन मिलियन कंप्लीट करा दोगे। फटाफट से कंप्लीट करा देना यार, आप लोग के लिए एक माइलस्टोन है, आप लोग के लिए एक एक क्या करना है उसको अचीवमेंट है, वो करना है दोस्तों हमारे लिए, ठीक है। जेआर फैमिली को वन मिलियन की बनानी है फटाफट से। और आप मुझे यहाँ पे Instagram पे फॉलो कर लेना, हमारे कम्युनिटी में शामिल हो जाओ यार, ठीक है। वैसे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, लेकिन ये मेरा आईडी है, यहाँ पे आप मुझे जरूर से इंस्टा पे फॉलो कर लो जिन्होंने नहीं किया है, बहुत अच्छी बात है, कर लेना, मजा आएगा, हमारे साथ जुड़ जाओ Instagram पे भी, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज कमेंट करके बताना, वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, ठीक है। और अगर फर्स्ट टाइम आओ चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की यार, फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम जब भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.